Hello students, next question देखते हैं किया है? Simplify करना है में? Under root 1-sin2θ upon 1-cos2θ तुम रूब जानते हैं, 1-sin2θ क्या होता है? cos2θ होता है, इसी तरहें 1-cos2θ क्या होता है? sin2θ होता है और cos2θ upon sin2θ क्या हो जाएगा? cot2θ हो जाएगा cot2θ जब अंडर root के बाहर आएगा, तो क्या हो जाएगा? cot2θ हो जाएगा और यह हमारा अनुसरा